वेलकम टो कोकिंग के अरसिटी आज मैं लेकिया आई आपके लिए आलू और प्याज की बहुती टेस्टी सबजी जो बहुत जल्दी बनकर तयार हो जाएगी अगर अभी तक आपने मारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ये लिए आपने आलू इसे हम छुड़ी चुड़ी टुकड़ों में काट लेंगे ये लिए प्याज इसे भी काट लेंगे और ये लिए हरी मिर्च इसे हम थोड़ी बड़ी बड़ी टुकड़ों में काटेंगे सबसे पहले हम सडसों का तेल गरम करेंगे उसमें डालेंगे एक छोड़ी चम मजीरा आदा छोड़ी चम मजींग अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च आलू और प्याज यह मैंने सबीची के डाल दीए अब इने हम मिक्स करेंगे यह सबीची चीज़े मिक्स हो गई है अब इसमें मसाले डालेंगे यह लिए मैंने नमक स्वाद अनुसार एक चम मज लाल मिर्च पाउडर एक चम मज धनिया पाउडर और एक चम मज हल्दी पाउडर अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे अब इसमें हम एक कडूरी पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे अब इसे हम पेट से ढट देंगे और धीमियाज पर पकाएंगे थोड़ देर बाद चेक करते हैं यह सब्जी बन चुकी है यह सब्जी बहुत कम समय में बन कर तयार हो जाती है इसे एक बार बना कर जरूर देखें आज की जैसे भी आपको कैसी लगी है मुझे खबेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक सियर और चैनल को सब्सक्राइब करें रोज नहीं वीडियो देखने के लिए